नमस्कार मैं रिया शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूं आए एंटी मीडिया के विशेश कारिक्रम हिस्ट्री ओप दे में पहली पंच वर्षे योजना का आज की दिन किया गया था प्रकाशन देश में पहली पंच वर्षे योजना का प्रकाशन 9 जुलाई 1951 को किया गया था देश के प्रथम प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू ने संसद में पहली 5 साल की योजना प्रस्तुत की थी यह योजना हेराल डॉमर मॉडल पर अधारित थी और मुख्य रूप से बांधो औ 2068 अरब रुपे की थी प्रथम पंच वर्षे योजना का पहला उत्देश्य अल्पकालिक और तातकालिक आर्थिक असंतुलन के समस्याओं का निराकरण करना और दूसरा उत्देश्य धीग्र कालीन समाजिक एवं आर्थिक धाचे में संग्रचनात्मक परिवर्तन करना थ देश के पहले स्टॉक एक्सचेंज बंबई स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना देश के पहले स्टॉक एक्सचेंज बंबई स्टॉक एक्सचेंज ही स्थापना 9 जुलाई 875 को की गई थी बंबई स्टॉक एक्सचेंज एशिय का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है यह भारती शेहर बजार की दो प्रमुक स्टॉक एक्सचेंज में से एक है। दूसरा एक्सचेंज नैशनल स्टॉक एक्सचेंज है। भारत को अंतराश्ट्रे वित्ते बजार में श्रेष्ट स्थान दिलाने में बंबई स्टॉक एक्सचेंज की एहम भूमी का रही है। इस बंबई स्टॉक एक्सचेंज सिक्योरिटीज कॉंट्रेट रेगुलेशन एक्ट 1956 के तहट स्थाई माननेता मिली है। आज के दिन हुआ था सुडान का विभाजन दक्षिनी सुडान बना था नया देश। 9 जुलाई 2011 को एफ्रिका महादीब का सुडान दो भागों में बट गया था। और दक्षिनी हिस्सा रिपब्लिक ओफ साथ सुडान के नाम से नया देश बना था। यह वीश्व का 156 सुतंत्र देश, संयुक्त राश्ट का 193 सदस्य देश और एफ्रिका महादीब का 55 देश है। दक्षिनी सुडान को जन्मत संग्रा के बाद स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। जन्मत संग्रा में 98.83 पतीशत लोगों ने सुडान से अलग नय राश्ट्र के निर्मान के लिए मत डाला था। हालाकि अपनी अजादी के ठीक बात से दक्षिन सुडान को आंतरिक संगर्ष का सामना करना पड़ रहा है। आज के दिन हुआ था महान अभीनेता गुरुदत का जन्धी फिल्मों के महान अभीनेता वसंद कुमार शिफशंगर पादु कोन और्फ गुरुदत का जन्ध 9 जुलाई 1925 को बैंगलॉर में हुआ था। गुरुदत ने हिंदी सिनेमा में अभीने और निर्देशन दोनों शेत्रों में अपनी अलग पहचान बनाएं। गुरुदत की प्रतीबा का अंदाजा इसी से लगाया जाता है कि टाइम पत्रीका ने उनकी फिल्मों प्यासा और कागस के फूल को दुनिया की सो बहतरीन फिल्मों में जगा दी थी। उनकी बहतरीन फिल्मों में चोधवी का चांद वह साहब बीबी और गुलाम को भी शामिल किया जाता है। गुरुदत 1950 के दशक में काव्यात्मक और कलात्मक फिल्मों के वेफसाइक चलन को विक्सित करने के लिए प्रसिद हैं। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर भेट होगी इतिहास में दर्ज कुछ और महत पपुन जानकारियों के साथ। तब तक के लिए देखते रहे हैं और सब्सक्राइब कीजिए IAMT मीडिया।